ये लीजे ले आया आपके संत्रे इतने सारे अरे मैंने तो तुम्हे सिर्फ 20 रुपई दिये थे हाँ तो 20 के तो लाया हूं और पूरे 6 लाया हूं चाचा छे जी कलशाम तक तो 20 रुपई में सिर्फ 4 दे रहा था अरे दे तो अब भी वो 20 के 4 रहा है लेकिन उन लोगों को जो मुलभाव नहीं करते, मैंने मुलभाव किया और मुझे दे दिया, चाचा सबको बेवकुफ बनाता है वो, खालेज मेया, तुमने तो कमाल करती है, खमाल कैसे नहीं करता चाचा, मैंने उसको जाते ही का के भाईया देख, के मैं 20 रुपे के 6 संत्रे लोंगा, वरना गया बेचारा, और अपनी जान चुड़ाते हुए, उसने मुझे 6 संत्रे दे दिया, ये संत्रा उसे वापस कट दे, क्यों चचाचा, खराब है क्या, ये इतना खराब है, कि अगर तुमें इसके खराबी नजर आ जाए, तो तुम नहीं खाओगे, और अगर खा भी लोगे तो फौरान उटी करके निकाल दोगे, अच्छा, उपर से तो अच्छा लग रहा है, ऐसी क्या खराबी है इसमें, इसमें खराबी नहीं है, मगर इसे पाने के लिए जो तुमने जूट वोला है, उस जूट ने इसे खराब कर दिया, इसे खाकर, चायद तुम्हारे जिसम क ताकत मिल जाए, मगर अल्ला का नवदा हुआ वो इहतास, जो इनसान को अच्छा और बुरा समझने की सलाहियत देता है, वो दम तोड़ देगा, क्या तुम चाहोगे, कि जिन्दगी भर अच्छाई और बुराई में फर्क करने की सलाहियत खो बैठो, नहीं चाचा, हर्ग क्या ऐसा नहीं हो सकता कि बिना कुछ कहे मैं ये लोटा दूँ और मुझे शर्मिनदा ना होना पड़े, ऐसा कर सकते हो तुम, मगर जिस एहसास को तुमने जूट बोलकर जखमी किया है, उस पे मरहम नहीं लगेगा, जो खुशी तुमें जूट बोलकर इस फल को लाने में हुई है, एक बार सच बोलकर इस फल को वापस करो, फिर देखो, तुम्हें उस खुशी का एहसास होगा, जिसका ना तो तुम अंडादा लगा सकते हो, ना मैं लब्दों में बयान कर सकता हूँ, जूट नहायद बुरी बला है, या ला तु इस उमत को मुनाफिकों की आद छूट से बचा. चाचा ऐसी खुशी का एसास आज से पहले कभी भी नहीं हुआ